सेटेलाइट लॉंच उर्सत गंज आज अपना सेटेलाइट लॉंच कर रहा है साइन्टिस्ट के कई सालों के मेहनत का नतीजा है ये ये सेटेलाइट जमीन में छुपे सब नुटिरेनियम पदार्थ को ढून लेगा और देश में पावर की समस्या खत्म हो जाएगी जो देश के लिए बहुत अच्छी बात है नहीं ये सेटेलाइट नुटिरेनियम मेटल नहीं ढून पाएगा नुटिरेनियम मेटल की खान हमारे पहारों के आसपास है हाँ मेटल मैं निकाल रहा हूँ मैं दुनिया की सारी पावर्स अपने कबसे में करना चाहता हूँ इंबक्टू येस बॉस बोलिये जाओ और देखो ये सेटेलाइट स्पेस में नहीं जाना चाहिए मैंने एक स्पेस शेटल बनाया है उसमें जाओ और उस सेटेलाइट की रॉकेट की मशीन जाम करतो वस वो पुरसद गंज का सेटेलाइट है रोबो बॉई जरूर उसका प्रोटेक्शन करेगा उनका सेटेलाइट तो बर्बाद नहीं होगा हलेकिन अपने शटल के बरबाद होने के पूरे चांसेस हैं उल्लो की तुम्हारी बस का कुछ नहीं है एस्टो बाट मेरी स्पेस शटल में चाओ और फुरसत गंड के सटलाइट के रॉकेट की मशीन को जाम कर दो अगर फीड रोबो बॉइ रास्ते में आए तो उसे भी खात्म करता हो वो के बॉष इस सुपर दूपर देंजरिस बॉष अब यह फुरसत गंड के सटलाइट को रोकेगा यह स्पेस के लिए बनाया गया खास रोबोत है यह जीनिस बॉष सुपर दूपर जीनिस शी इस राइट बॉष शी इस राइट वीर इमली देखो वर्सत गंड का सेटलाइट लाँच होने वाला है वीर सेटलाइट अंतरिक्ष में कैसे जाएगा सेटलाइट के पीछे रोकेट लगा होता है वही रोकेट साटलाइट को अंतरिक्ष में लेकर दाता है रोकेट की क्या जरूरत थी? मैं तो ऐसे ही सैटलाइट को अंतरिक्स में भेज सकता हूँ जिन्टू ये काम साइंटिस्ट और साइंस का है इसमें जादू की मदद नहीं चाहिए और वैसे भी अगर तुमारे जादू से सैटलाइट उपर गया तो कहा बहुचेगा ये किसी को नहीं पता तुम तो हमेशा मेरा मजा की उड़ाते रहते हो मैं जा रहा हूँ बच्चो देखो अब बस थोड़ी ही देर में सैटलाइट लॉंच होने वाला है ये ओपर जाके जमीन के अंदर छुपे हुए नुटिरेनियम नाम का खास मिनरल ढून लेगा जिसमें प्लैटिनम और यूरेनियम से ज़ादा पावर होती है अग ये जेंटलमन, फाइब सेकेंट्स ते गो फाइब, फोल, फ्री, टू, वाण अब रोकेट का इंजन जाम हो जाएगा और सेटलाइट कभी उपर नहीं पहुच पाएगी अरे, ये क्या? लगता है रोकेट का इंजन जाम हो गया है और ये सेटलाइट कभी भी क्राश हो सकता है कितने सालों की महनत बेकार हो जाएगी अभी अभी मिली जानकारी के अनुसार रोकेट का इंजन जाम हो गया है और सेटलाइट नीचे गिर रहा है फुर्सत गंज में जहां भी गिरेगा, वहां प्लास्ट होके बहुत नुक्सान होने की संभावना है. साइन्टिस्ट की दस साल की महनत बेकार हो गई. डोन्ट वरी दादा जी, उनकी महनत बरबाद नहीं होगी. एस्ट्रोनाट सूट अन! एस्ट्रोनाट सूट अन! हेले, भूबोबॉइ! हमेशा की तरह आसमान में भूबोबॉइ मुसीबत की घरी में मदद के लिए आ गया है. क्या वो रॉकेट को रोक पाएगा? क्यूज़ रगे! नहीं! एस्ट्रोने में सबस्ते हा ? रगेघपा yr उके भॉस! यह अच्छानक कौन आगया यह कौन है जो रोबोपाई को रोपने की कोशिच कर रहा है येस सेटिलाइट ठीक से काम कर रहा है उसने सिगनल्स भेजना शुरू कर दिया है फीर लो बैटरी लो बैटरी दादाजी दादाजी मेरी बैटरी लो हो रही है वीर किसी भी सेटलाइट पे जाके चार्ज कर लो जल्दी वीर के हाथ का बैटरी कनेक्टिंग वाथ शुरू कर रहा है वायर तूटके अलग हो गया है, वीर, होश में आओ, अपना वायर चोड़ो, कोशिश करो वॉुुुुुुुुुुुю!!! वीर जैसे ही ये green liquid इस बॉक्स पे भर जाएगी तो तुम हमेशा के लिए liquid freeze हो जाओगे जिन्टु को बुलाओ जिन्टु सिर्फ वीर की चुटके बजाने से ही आता है ये ग्रीन लिक्विट बहुत खतरनाक है ये वीर को फ्रीज कर देगा वीर का बैटरी कनेक्टिंग वायर जब तक नहीं चुड़ेगा तब तक कुछ नहीं हो सकता एक रास्ता है वह तक इंतसार करना होगा फीर अपने हाथ के बैटरी कनेक्टिंग वायर को चोड़ो जल्दी और उस बॉक्स से बाहरा आओ वरना फ्रीज हो जाओगे जी उस रोबोट ने सेटलाइट में बॉम फिक्स किया है चल्दी जाओ उसे निकालो सिर्फ पंद्रा सेकिंड बाकी है यही एस्ट्रबोन और ट्वीर बच्णा नहीं चाहिए प्रीज यहीं चाहिए जी जाओगे जी जी जाओगे जो सिर्फ पालो सिर्फ जाओगे जी जी जाओगे आएएब ग опасा आएएएब नहीं कर अभी है आएएएब नहीं कर दोफ दोफ दोब। आएएएब नहीं कर दो दोफेश्ट संदेश्ट आएएपन कर दोफे पॉाएएब ॉट अभिव अर देश्डिया पॉट skiing है यहाँ! यहाँ!